सौदागर हिंदी मूवी रिव्यू सौदागर 1973 की एक बॉलिवुड ड्रामा फिल्म है, जिसका निर्देशन सुधेंदु रोय ने किया है और बंगाली कहानी रास पर आधारित है, नरेंदरनाथ मित्रा इसमें नूतन ने महजुबीन और अमिताभ बच्चन ने मोती के रूप में प्रमुख भूमिकाओं में अभिनय किया है इसमें फूलबानू के रूप में त्रिलोक, कपूर और पद्मा खन्ना भी थे फिल्म में बड़ी भी के रूप में मुराद, देव किशन, जुगनू और वी गोपाल भी है हाला की फिल्म ने व्यावसायक रूप से अच्छा प्रदर्शन नहीं किया लेकिन इसे 46-वे अकादमी पुरसकारों में सर्वश्रिष्ट विदेशी भाशा फिल्म के लिए भारतिय प्रविष्टी के रूप में चुना गया था लेकिन नामांकन प्राप्ट नहीं हुआ अमिताब बच्चन द्वारा अभिनीत मोती एक गुर्थ है जिसका अर्थ है अप्रिश्कृत केंडरित गन्ना चीनी व्यापारी जो खजूर से बने मौसमी गुर्थ का व्यापार करता है आफसीजन के दौरान वह फूलबानू नाम की एक लड़की से मिलता है और उसके साथ प्यार में पढ़ जाता है मोती फूलबानू के पिता से संपर्ख करता है जो मिहर मांगता है जिसका मतलब दुलहन की कीमत है जो उसके पास नहीं है माजूबी का किरदार नूतन नाम की विध्वा है जो मोती की कारोबारी सहयोगी है और उसे बेचने के लिए गुर तयार करती है उनकी गुर बहुत प्रसिद्ध है और लोग हमेशा मोती से खरीदना पसंद करते हैं मोती मजुबी से शादी करने का फैसला करता है ताकि उसे उसे भुगतान न करना पड़े और इसलिए वह अधिक से अधिक बचत कर सके माजुबी मोती के गुप्त उद्देश से अंजान पहले प्रस्ताव से आश्चर्यच्कित होता है लेकिन बाद में इसे स्विकार कर लेता है सीजन के अंत में मोती मेहर के लिए परियात बचत करता है और मजुबी को तलाक दे देता है इस घटना ने मजुबी और समुदाय के लोगों को जखजोर कर रख दिया मोती फूलबानू के पिता से मिलता है और फिर से अपनी बेटी का हाथ मांगता है मेहर से संतुष्ट होकर वह अपनी बेटी फूलबानू की शादी मोती से कर देता है गुड का मौसम आने तक सब ठीक है फूलबानू गुड बनाने में भयानक है और मोती के ग्राहक उसकी दुकान से खरीदना बंद कर देते है इस बीच एक मचली व्यापारी माजूबी से शादी करने के लिए कहता है वह उसके साथ इमानदार है कि उसके छोटे बच्चे हैं और चाहता है कि मजूबी उनकी देख भाल करे वह हमेशा उसके साथ शिष्टाचार के साथ व्यवहार करता है गुड के मौसम का लगभग अन्थ हो चुका है और मोती उस वर्ष अच्छा लाभ नहीं कमा पाता है एक दिन फूलबानू बीच में गुड बनाकर नहाने के लिए छोड देता है जब मोती आता है और देखता है कि गुड जल गया है वह फूलबानू को डंडे से बुरी तरह पीटता है अब आखिरकार उसके पास माजूबी से अनुरोध करने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं बचा है कि वह उसे बेचने के लिए गुड के कुछ वट बनाए वह खजूर के अमरत के दो डिब्बे लेता है और मजूबी से उसके पती के घर जाता है और उससे अनुरोध करता है कि वह उसे बेचने के लिए कुछ गुर बनाए उनके बाद फूलबानू का नंबर आता है पहले तो माजूबी मोती को देखकर बहुत गुस्सा होता है लेकिन समझ जाता है कि वह दैनिय हालत में है और अप्रत्यक्ष रूप से उससे माफी मांग रहा है वह फूलबानू को एक बाड के पीछे से सब कुछ सुनते हुए भी देखती है जैसे ही दोनों महिलाओं की आखें मिलती हैं वे रोने लगती हैं और एक दूसरे को प्यार से गले लगाती हैं फिल्म इस दृश्य के साथ समाप्थ होती है